shivpuri कूनो नेशनल पार्क से निकलकर रिहायशी इलाकों में पहुंचे नर चीता ओवान को अफ्रीका से आई स्पेशल टीम ने रेस्क्यू ऑपरेशन कर पकड़ लिया है। पकड़े गए चीते को टीम अपने साथ लेकर गई है, जिसे कूनो नेशनल पार्क में छोड़ा जाएगा। चीते के पकड़े जाने के बाद ग्रामीणों ने राहत की सांस ली है। दरअसल पाँच दिन पहले ओवान नाम का नर चीता कूनो नेशनल पार्क से भाग गया था, जो पिछले तीन दिन से shivpuri जिले के वैराट तहसील क्षेत्र के जंगल में लगे रिहायशी इलाके में घूम रहा था। दक्षिण अफ्रीका से आई स्पेशल टीम ने वैराट तहसील क्षेत्र के डावरपुरा रामपुरा गांव के जंगल से रेस्क्यू ऑपरेशन कर चीते को पकड़ लिया है। वन विभाग की टीम लगातार रख रही थी चीते की गतिविधियों पर नजर। पार्क सीमा से बाहर आने के साथ ही कूनो नेशनल पार्क की टीम चीते की हर गतिविधियों पर पैनी नजर रखे हुए थी। इसके साथ ही पिछले तीन दिनों से पोहरी वन विभाग और पुलिस की टीम भी चीते की सुरक्षा में तैनात थी। गुरुवार की सुबह चीता गाजीगढ़ गांव के जंगल से निकलकर डाबरपुरा गांव के जंगल और खेतों में पहुंच गया था। चीते की आमद से क्षेत्र के ग्रामीणों में दहशत बनी हुई थी। बुधवार को चीता ओमान ने जोराई गांव के जंगल में चीतल का शिकार भी किया था। इसके बाद चीता आनंदपुर गांव के खेतों से होता हुआ गुरुवार की सुबह डावरपुरा गांव के जंगल में पहुंच गया था, जो सुबह से जंगल में लगे खेतों में डेरा डाले बैठा था, जिसे दक्षिण अफ्रीका से आई स्पेशल टीम ने रेस्क्यू कर पकड़ लिया। वैराट से धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।